बहुत सारे लोगों का एक ही क्वेश्चन रहा है कि कौन सी बुक से यूपीएससी की प्रिपरेशन करें। एग्जाम्पल के तौर पे समझाता हूँ, मोटिवेशन भी आपके लिए हो जाएगा थोड़ा सा। तो पहले तो ये समझना होगा कि आपकी मंजिल एक है, पर आपको जाने के लिए रास्ते कई हैं और उस पर चलने वाले साधन बहुत सारे हैं। कौन से साधन को आपको साध्य बनाना है, यानी कि आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करना है, मर्सिडीज यूज करनी है, बाइक यूज करनी है, पैदल जाना है, साइकिल, आपके पास क्या साधन है पहले तो डिपेंड उस पर करता है भाई कितनी महंगी बुक आप ले सकते हो। आपको बोल दूँ लक्ष्मीकांत ले लो पॉलिटी के लिए, या सब्जेक्ट वाइज छोड़ दो ये सब बातें, मैं कई आ, मैं आपको विपिन चंद्रा बोल देता हूँ, या फिर मैं रामशरण शर्मा बोल देता हूँ, लक्ष्मीकांत बोल ही दिया। तो ऐसे कई सारे बुक्स के मैं नाम ले लेता हूँ कि भाई इनकी इनकी ले लो, रमेश सिंह की ले लो आप। तो और आपको समझ में कौन सा, मतलब आप जो रास्ता है, और रास्ते के लिए मैंने बोला ना साधन कौन से हैं आपके पास, उन रास्तों से मंजिल पे जहाँ पहुँचना है। तो पहले तो ये समझो कि जिस मंजिल पे आप जा रहे हो उसको जाने के लिए जिस रास्ते से जाना चाहते हो, क्या वो रास्ता आप जानते हो अच्छे तरीके से, या उस रास्ते को अच्छे से समझ पाओगे, तब वो बुक लेना सही रहेगा। अगर जिसकी लैंग्वेज आपको, जिसका मेथड, जिसका तरीका आपको समझ में आ रहा है वो ले लो आप। मैं बोल दूं कि आप लक्ष्मीकांत ले लो, पर लक्ष्मीकांत तो आपके पल्ले ही नहीं पड़ रही भाई, तो आप क्यों लोगे, क्यों पैसा वेस्ट कर रहे हो? आपको जो समझ में आ रहा है आपको वो लेना होगा। लेकिन आपके पास साधन भी बहुत सारे हैं, पर उसमें से चूज़ करना है कि कौन सा साधन ऐसा रहेगा जो सबसे पहले पहुंचा देगा, ठीक है, वो भी अच्छा होगा तरीका। लेकिन आपके पास साधन नहीं है, एक छोटा ही साधन है, तो उसके लिए आपको ये तय करना होगा उसको साध्य कैसे बनाया जाए। तो उसके लिए आपको टाइम मैनेजमेंट ज़रूरी है। भाई कोई मर्सिडीज़ से बहुत जल्दी पहुंच जाएगा, बाइक से और जल्दी, साइकिल से और लेट, और पैदल और लेट। तो उस टाइम में आपको तैयारी करनी है, उस, उस दौर से आपको मतलब उतनी जल्दी निकलना होगा कि आप उनका जो है उनका साथ पा सको और उनके साथ ही मंजिल पर पहुंच पाओ। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। आपको बोल दूँ ये बुक ले लो तो वो आपके लिए बेहतर हो जाएगी, ये मैं नहीं बोल सकता, क्योंकि ये तो ब्रांडिंग हो गई भाई। आपको किसकी लैंग्वेज, किसका मेथड्स आपको समझ में आ रहा है, मैं बोल दिया ये ले लो, आपने ले लिया, बट वो समझ ही नहीं आया भाई। सारे मोटिवेशन स्पीकर हैं, आपको संदीप माहेश्वरी हो सकता है सर पसंद हो, या फिर उज्जवल पाटनी, या फिर विवेक बिंद्रा, बहुत सारे टीचर हैं। Vikas Divya kirti किसी को पसंद है, किसी को अवध ओझा सर पसंद है, किसी को खान सर पसंद है। तो ये सारे लोगों में आप किसकी लैंग्वेज को, किसके तरीके को ज़्यादा बेहतर से समझते हैं, इंटरेस्ट आपको किस में आ रहा है, डिपेंड उस पर करता है वो बुक आपको लेनी होगी। नहीं तो आप फालतू में से भटकते रह जाओगे, कोई मतलब नहीं हुआ उसका। तो वही तो है कि मंजिल वही है, रास्ते कहीं हो, उबड़ खाबड़ है, समतल है, सीमेंट की रोड है, कंक्रीट की रोड है, कौन सी रोड पे आपको जाना है, किस साधन से जाना है, तो उसमें ये देखना है कि आपको कंफर्टेबल किस साधन में है, कौन सा रास्ता आपके लिए बेहतर है, जो अच्छे से जानते हो उन्हीं रास्तों पे चलता है। एक पूरी सीरीज में इन सब सारी चीज़ों के ऊपर बना दूंगा, आपका मोटिवेशन भी हो जाएगा। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, आगे पूरी सीरीज आपके लिए बना दूंगा। Thank you. हाँ।